Hello guys, my name is Kuldeep and welcome to Study Funda. So आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे डेली करंट अफेयर्स MCQs, वो भी 2 अक्टूबर के। और ये जो MCQs होने वाले हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने आने, होने वाले हैं। और ये जो MCQs हैं ये आपके CDS, CAPF, AFCAT, NDA और बाकी जो अदर एग्ज़ाम है ना उनमें काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। और आप इन MCQs को ना किसी एक नोटबुक में नोट डाउन कर सकते हैं, because ये कुछ अच्छी काफ़ी इनकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है और ये एग्ज़ाम में आने की इनकी जो, जो चांसेस है, उनकी जो प्रोबेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। तो अगर आपको ऐसा कुछ लगता है कि ये MCQ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो आप उनको नोट डाउन कर सकते हैं और बाद में एग्ज़ाम के टाइम में ना आप इनको रिवाइज भी कर सकते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, तो आप इस एक्टिविटी को कर सकते हैं। सो इस वीडियो को स्टार्ट, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और आप इसमें जो MCQ पूछे गए हैं आप उनका जवाब दे सकते हैं वीडियो को पॉज करके। तो इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि इसमें पहला क्वेश्चन है, पहला MCQ है कि where was the 3 day long music festival Nata Sankirtan held. मतलब इसमें पूछा गया है एक 3 दिन लंबा जो म्यूजिक फेस्टिवल है जिसका नाम है नाटा, नाता संकीर्तन है, वो कहाँ पर हुआ है। तो ऑप्शन है इसमें कि पहला है असम, दूसरा मणिपुर, तीसरा गुजरात, चौथा राजस्थान। सो अगर आपने वीडियो पॉज करके अगर उसको अटेम्प्ट किया होगा तो आपने आंसर लगा दिया होगा। तो वैसे खैर इसका सही आंसर है option number B Manipur. So ये जो नाता संकीर्तन जो है वो मणिपुर में ये फेस्टिवल जो म्यूजिक फेस्टिवल है वो वहाँ पर मनाया गया। तो इस चीज़ को याद रखना, नाता संकीर्तन मणिपुर। तो MCQ नंबर 1 का आंसर है option number B Manipur. Then second question हम देखते हैं। तो अभी central government has change the name of mid day meal scheme name. मतलब जो मिड डे मील, मतलब क्वेश्चन में ये पूछा गया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो मिड डे मील स्कीम है उसका नाम चेंज करके क्या रखा है। तो ऑप्शन है पहला पोषण मील, दूसरा पीएम पोषण स्कीम, तीसरा भोज पोषण, या डीसा इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से सही आंसर है option number B PM Poshan scheme. So जो पहले जो मिड डे मील स्कीम है ना उसका नाम चेंज करके क्या रख दिया है, पीएम पोषण स्कीम। तो इस चीज़ को याद रखना, ये काफ़ी ज़्यादा मतलब ये स्टार 3 स्टार वाला क्वेश्चन है, तो इस चीज़ को याद रखना, एक क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता हो जाता है और ये इसके एग्जाम में आने की जो प्रोबेबिलिटी वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। और वैसे भी यूपीएससी के जो एग्ज़ाम है उनमें 2 से 3 क्वेश्चन स्कीम से रिलेटेड होते हैं, तो या तो वो उनकी फुल फॉर्म पूछ लेगा या ये पूछ लेगा ये मिड डे मील या ये जो स्कीम है किससे रिलेटेड है, या कुछ अगर उसका नाम चेंज हुआ तो वो पूछ लेगा। तो ऐसे स्कीम वाले क्वेश्चन को आप ध्यान से करना। Then जैसे इसमें न्यूज़पेपर का स्क्रीनशॉट है, उसमें लिखा हुआ है mid day meal scheme to be now be called है पीएम पोषण। तो इस चीज़ को आप याद रखना, जो कि बच्चों को दी जाती है प्री प्राइमरी क्लासेस वालों को लिए, मतलब जो उनको लंच जो दिया जाता है ताकि उनकी जो न्यूट्रिशन जो वैल्यू है वो ठीक मिलती रहे उनको। मतलब अगर उनकी न्यूट्रिशन वैल्यू ठीक नहीं रहेगी तो बच्चे कमज़ोर हो जाएंगे एज ए फिजिकली और मेंटली। तो इसी वजह से गवर्नमेंट उनको मिड डे मील स्कीम देती थी। अब उस मिड डे मील का, मिड डे मील की जो स्कीम है उसका नाम हो गया, अब क्या हो गया, पीएम पोषण। तो इस चीज़ को भी याद रखना। Then next question, next question है कि who has the become the first F one racer to win hundred grand prix race. मतलब इसको क्वेश्चन ये है कि ऐसा वो कौन सा फर्स्ट एफ वन रेसर है जिसने हंड्रेड ग्रैंड प्रिक्स जो रेस है वो जीती हुई है। तो ऑप्शन है, पहला है मैक्स वर्स्टेपन, दूसरा है लुइस हैमिल्टन, तीसरा एलन प्रोस्ट, चौथा सेबेस्टियन वेटल। तो ऑप्शन ये चार हैं, इनमें से सही आंसर, इसमें से सही ऑप्शन है option number B Lewis Hamilton. तो जो लुइस हैमिल्टन है उन्होंने हंड्रेड ऐसी ग्रैंड प्रिक्स रेस, उन्होंने एफ वन की जो रेसर होते हैं वो एफ वन की जो रेसर हैं उन्होंने ऐसी हंड्रेड रेस जीती हुई हैं। इस वजह से ये क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस चीज़ को अब याद रखना। तो ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से दो स्टार वाला हो जाता है, तो आप इसको नोट करना चाहे तो नोट कर सकते हैं। जैसे कि इसमें न्यूज़ में दे रखा है कि Hamilton win hundred Formula One race with victory in Russian GP. So ये जो रेस हुई थी वो रशिया में हुई थी और ये उनकी हंड्रेड फार्मूला वन रेस थी जो उन्होंने जीती है। तो इस वजह से ये क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Then next question हम देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which bank recently approve to provide credit support for yak industry in Arunachal Pradesh. मतलब क्वेश्चन में ये पूछा है कि वह कौन सा बैंक है जो अरुणाचल प्रदेश में जो याक इंडस्ट्री है उनको सपोर्ट करने के लिए क्रेडिट सपोर्ट देगा। तो ऑप्शन आपने क्वेश्चन तो समझ लिया होगा, तो को, तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं। पहला है सिडबी, दूसरा है एस बी आई, तीसरा पी एन बी, चौथा है नाबार्ड। तो इनका सही ऑप्शन इसमें से है option number D NABARD. So NABARD है जो, जो, जो कि जो अरुणाचल प्रदेश में जो याक इंडस्ट्री है ना उनको सपोर्ट करने के लिए क्रेडिट प्रोवाइड करेगा, ताकि जो वहाँ की जो याक इंडस्ट्री है वो और ज़्यादा मतलब इम्प्रूव हो। मतलब याक इंडस्ट्री में ये है कि जो याक जो एनिमल जो होते हैं ना उनके लिए और ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया है। Because ये जो याक जो, जो याक तरह याक जो एनिमल होता है वो ऐसे पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है। तो इस चीज़ को याद रखना। जैसे कि इसमें देखा रखा है, ये द हिंदू का स्क्रीनशॉट भी लिया रखा है, तो कटा उठा है न्यूज़पेपर का। तो जैसे इसमें लिखा हुआ है NABARD approves credit plan for rearing Himalayan yaks. तो इस चीज़ को याद रखना। Then next question देखें कि what is the helpline number of elder line launched by ministry of social justice and empowerment. मतलब क्वेश्चन ये है कि वो हेल्पलाइन नंबर जिसका मतलब जो एल्डर लाइन है, जो हेल्पलाइन नंबर है, जो कि किसने लॉन्च की थी, ministry of social justice empowerment, तो वो हेल्पलाइन नंबर कौन सी है, तो ये क्वेश्चन है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है because ये इसमें ये है कि मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस ने इसको लॉन्च किया है, जिसका नाम है एल्डर लाइन। और ये जो ना ये इंटरनेशनल एल्डर डे के पे उपलक्ष्य में इसको लॉन्च किया था, तो, तो इस चीज़ को भी याद रखना। तो इसमें ऑप्शन देखते हैं, पहला है 13678, दूसरा 13579, तीसरा 12567 और चौथा 14567। तो इसमें से सही आंसर कौन सा है? तो इसमें से सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 14567। तो ये है हेल्पलाइन नंबर है जिसका नाम है एल्डर लाइन। तो इस चीज़ को याद रखना। ऑप्शन मतलब क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं, ये तो ये नंबर है उसको किस नाम से जाना था, एल्डर लाइन के तरीके से जाना था, और इसने किस और ये किसने लॉन्च की थी, वो लॉन्च की थी ministry of social justice empowerment. तो ये पॉइंट को याद रखना, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है। और ये ये लॉन्च किया था किसने किया था, वाइस प्रेसिडेंट हमारे वेंकैया नायडू ने इसको लॉन्च किया था, elderly line 14567 for senior citizens के लिए। तो इस पॉइंट को आप याद रखना। Then next question देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हवा सॉन्ग 8, मतलब अगर मैं ढंग से प्रोनाउंस करूँ उसके लिए सॉरी। तो हवा सॉन्ग 8 जो कि एक न्यू हाइपरसोनिक मिसाइल है, वो किस कंट्री ने सक्सेसफुली टेस्टेड कर लिया, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैं इंग्लिश में बोल देता हूँ, Hwasong 8 is a new hypersonic missile which was tested successfully by which country. मतलब किस कंट्री ने हवासोंग 8 जो हाइपरसोनिक मिसाइल है उसको सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया गया है। तो ऑप्शन इसमें है North Korea, South Korea, Japan या ताइवान। ठीक है, तो इसमें से कोई सही आंसर होगा या सही ऑप्शन होगा, तो इसका सही ऑप्शन है नॉर्थ कोरिया। तो इस चीज़ को याद रखना, नॉर्थ कोरिया ने की जो मिसाइल है हवासोंग 8 उसको सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया गया। तो इसको याद रखना, नॉर्थ कोरिया से रिलेटेड अगर कोई भी ऐसी चीज़ होती है तो उसको याद रखना या उसको नोट डाउन कर लेना, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के लिए। और because ये हाइपरसोनिक मिसाइल है सबसे ज़्यादा फास्ट, तो इस चीज़ को याद रखना। जैसे कि इसमें ये एशिया पैसिफिक का मतलब रियूटर का कटआउट है, उसमें लिखा है North Korea join race for new hypersonic with latest test, मतलब वो सक्सेसफुल हो चुका है। तो इस चीज़ को याद रखना। जैसे कि मैं बताया ये सबसे तेज़ होती है, तो कुछ टाइप होते हैं मिसाइल के जिनको हम बोलते हैं सबसोनिक, सुपरसोनिक और हाइपरसोनिक। सबसोनिक क्या होते हैं, उनकी मतलब इनको, इनको कैसे कैटेगराइज किया है, उनकी स्पीड के ऊपर कैटेगराइज किया है। मतलब सबसोनिक मिसाइल कौन सी होती हैं जो कि 0.18 से लेके मतलब जो कि लेस देन कितनी होती है 0.11 मैक्स, मतलब जो इनकी स्पीड जो मेजर की जाती है वो मैक में मेजर किया है, मतलब Mach is the speed of sound. तो इस चीज़ को याद रखना। तो सबसोनिक कौन सी होगी जो लेस देन कितनी होगी, one point, point, sorry, point eight वाली होंगी वो सुपर सबसोनिक होंगी। और सुपरसोनिक वाली कौन सी होंगी जो ए टू ए मिसाइल होती हैं, वन एक से लेके 5 मैक तक उनको बोलते हैं सुपरसोनिक। और हाइपरसोनिक वाली कौन सी होती हैं जो 5 मैक से ज़्यादा की होंगी वो उनको हाइपरसोनिक बोलते हैं। तो ये जो अभी नॉर्थ कोरिया वाली जो मिसाइल थी हाइपरसोनिक 8, वो मोर देन 5 मैक की उसकी स्पीड थी। तो इस चीज़ को याद रखना। और मैक जो है वो क्या, वो है स्पीड ऑफ साउंड की है, इस चीज़ को भी याद रखना। Then next question इसमें देखें नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Fumio Kishida will become the next prime minister of which country. मतलब ये जो व्यक्ति हैं वो किस कंट्री के नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर बने हैं? ऑप्शन है फिलीपींस, नॉर्थ कोरिया, रसिया या जापान। तो इसमें से सही आंसर है, मतलब इसमें सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन है इसका सही जापान। सो जापान के नए प्राइम मिनिस्टर हैं फूमियो किशिदा, इस चीज़ को याद रखना। इससे पहले कौन थे? सुगा, ये पहले प्राइम मिनिस्टर थे, अब लेकिन अब इनकी जगह कौन है? फूमियो किशिदा। तो इस चीज़ को याद रखना, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है Fumio Kishida win race to become Japan next prime minister. तो इससे पहले कौन थे? सुगा, और सुगा पे से कौन पहले कौन थे? शिंजो अबे। तो इस चीज़ को भी याद रखना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखें, एक सेकेंड, हम्म नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कि जियोलॉजिस्ट हैं नजला बॉर्डेन रोमधने, सॉरी प्रोनाउंस अगर गलत हुआ तो, तो ये जो जियोलॉजिस्ट हैं वो फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर हैं। तो वो फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर किस कंट्री की हैं? ऑप्शन है टूनिशिया, दूसरा लीबिया, तीसरा अल्जीरिया, चौथा है टर्की। तो ये चार ऑप्शन है, इनमें से कोई सही आंसर होगा तो इसका सही आंसर है टूनिशिया। तो ये जो महिला हैं वो टूनिशिया कंट्री, जो टूनिशिया कंट्री है उसकी पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर हैं। तो ये चीज़ को याद रखना, because अगर किसी कंट्री में कोई भी महिला या कोई भी फीमेल ऐसी बड़ी पोस्ट पर पहली बार चुनती है या पहली बार इलेक्ट होती है तो वो न्यूज़ हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती है। ठीक है, तो जैसे इसमें लिखा है कि नजला रोमधने जो कि टूनिशिया की फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर हैं, जो कि सिक्सटी ईयर ओल्ड है, और ये हैं वो। ठीक है, और इसके अलावा हम टूनिशिया की अगर हम लोकेशन देखा जाए तो वो साउथ अफ्रीका मतलब जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से बिलोंग करती है, जो कि नॉर्थ अफ्रीका में है इसकी लोकेशन, और ये मेडिटेरेनियन सी को टच करती है। ठीक है, तो मतलब ये लैंडलॉक कंट्री नहीं है, तो इस चीज़ को याद रखना, टूनिशिया एक लैंडलॉक कंट्री नहीं है बिकॉज उसको सी का एक्सेस मिला हुआ है। और सी कौन सा है? ये है मेडिटेरेनियन सी, और यहाँ पर है स्टेट ऑफ जिब्राल्टर है, इस चीज़ को भी याद रखना, जो कि अटलांटिक सी को से टच का मतलब उसको जोड़ता है। और यहाँ पर जो अभी हाल फिलहाल में काफ़ी ज़्यादा फेमस थे, कौन सा है, कौन सा यहाँ पर स्टेट है, ये आप ऑप्शन में बताना, बिकॉज ये काफ़ी एक दो महीने पहले काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थी, बिकॉज यहाँ पर एक शिपमेंट मतलब इसमें फंस गया था। तो इस चीज़ को आप याद रखना और इसको कमेंट में आपने बताना कि ये कौन सा स्टेट है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है the Odisha forest department propose to fit radio collar in which animal. मतलब क्वेश्चन ये है कि जो ओडिशा का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उन्होंने प्रपोज किया है फिट रेडियो कॉलर, वो किस एनिमल के लिए किया है। ऑप्शन है टाइगर्स, एलिफेंट, डियर या घड़ियाल। तो इन चार में से कोई एक सही ऑप्शन होगा, तो वही सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी एलिफेंट। मतलब ओडिशा जो ओडिशा का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है वो उन्होंने एलिफेंट के लिए मतलब हाथी के लिए रेडियो कॉलर के जो फिट हैं उनको प्रपोज किया है। तो इस चीज़ को याद रखना, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है, ये डाउन टू अर्थ का जो मैगजीन है वहाँ से इसका कटआउट लिया गया है। तो इसमें लिखा है Odisha readies to radio collar for seven elephant. तो इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और इस लेक्चर का लास्ट एमसीक्यू क्वेश्चन देखते हैं। तो where will be the 2021 ICC T twenty world cup played. मतलब ऑप्शन, मतलब ये क्वेश्चन ये है कि जो आईसीसी का जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है जो 2021 वाला, वो कहाँ पर खेला जाएगा। ऑप्शन है इंडिया, यूएई, इंग्लैंड या पाकिस्तान, ठीक है। ये चार ऑप्शन है, इनमें से कोई सही आंसर होगा तो आंसर है इसका यूएई, मतलब यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। तो यूनाइटेड यूएई में ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेला जाएगा, ठीक है। तो इसकी हम लोकेशन देखें यूएई की, तो ये यहाँ पर पड़ता है अरेबियन पेनिनसुला में यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। और ये एक इसको सी का एक्सेस मिला तो ये लैंडलॉक कंट्री नहीं है। और यहाँ पर इसका ये है Gulf of Oman then Persian Gulf, और सी के ही सामने मतलब इसके सामने वैसे देखा है तो यहाँ पर ये ईरान पड़ता है। और, और यहाँ पर ये सऊदी अरेबिया जिससे इसकी बॉर्डर टच होती है, इसके अलावा ओमान से भी इसकी बॉर्डर टच होती है, ठीक है। तो इसकी लोकेशन आप याद रखना। और, और थोड़ा देखें यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बारे में, यूएई के बारे में, तो इसकी कैपिटल अबू धाबी, इसकी करेंसी है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स दिरहम। तो इसी को याद रखना, इसकी कैपिटल होगी अबू धाबी, करेंसी होगी यूएई दिरहम, ठीक है। और इसके प्रेसिडेंट का नाम क्या है, इनके प्रेसिडेंट का नाम है खलीफा बिन जायद अल नहयान। तो इन पॉइंट को भी याद रखना, तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं कल नए एमसीक्यूज़ की सीरीज़ में, जिसमें और का और भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होंगे, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करना, और कोई सजेशन देने हो तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता देना मुझे, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय हिंद।